तो दोस्तों स्वागत है आप सबका हमारे इस यूट्यूब चैनल Career Help पर। दोस्तों आज हम लोग बताएंगे आईसीआईसीआई बैंक के एक रिक्रूटमेंट के बारे में। रिक्रूटमेंट तो नहीं, ये कोर्स कह सकते हैं आईसीआईसीआई बैंक के तरफ से आप लोगों को करवाया जाएगा अगर आप इस कोर्स के लिए अप्लाई करते हैं तो। तो ज़रूर से इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को क्लिक कीजिए, उसके बाद ऑल पर क्लिक कीजिए। इससे क्या होगा, हमारे आने वाले सभी वीडियोस आपके पास जल्दी से जल्दी पहुंचते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो दोस्तों देख सकते हैं ये है हमारा ऑफिशियल वेबसाइट। यहाँ पर आप आ सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक दिया हुआ है, उधर से जाके आप आ सकते हैं इस वेबसाइट पर। हमारा वेबसाइट है Career Help डॉट इन्फो। यहाँ पर देखिए ICICI Bank recruitment लिखा हुआ है। यहाँ पर who can apply all over India सभी अप्लाई कर सकते हैं, जैसा कि बैंक के रिक्रूटमेंट में होता है। पोस्ट नेम प्रोबेशनरी ऑफिसर रहेगा, जेंडर मेल फीमेल सभी अप्लाई कर सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में देखिए बहुत सारा डिस्क्रिप्शन यहाँ पर दिया हुआ है, आप लोग पढ़ सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। इधर देखिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, those who have completed graduation with 55% aggregate marks in any discipline. आपने अगर ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है 50%, 55% मार्क्स के साथ तो आप इस कोर्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपका अप टू 27 years age on first August 2021 होना चाहिए, ये आपका क्राइटेरिया रहेगा। Only shortlisted applications will be invited for the selection process. अगर आप लोग एप्लीकेशन कर रहे हैं तो ऐसा नहीं कि आप लोग कोर्स कर पाएंगे, आप लोगों को शॉर्टलिस्टिंग किया जाएगा, उसके बाद आपको बुलाया जाएगा फाइनल सिलेक्शन के लिए। देखिए यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस दिया हुआ है, टर्म वन है, टर्म टू है, टर्म थ्री है, टर्म फोर है। देखिए total four month, two month, two month और फोर मंथ करके ये चारों फेज में आपका कोर्स कंप्लीट होगा। पहला टर्म वन है classroom training in IMA Bengaluru. IMA Bengaluru में आपका ट्रेनिंग करवाया जाएगा। उसके बाद टर्म टू में आपका इंटर्नशिप एट आईसीआईसीआई बैंक, चार महीने के बाद दो महीने का आपका इंटर्नशिप रहेगा आईसीआईसीआई बैंक में। उसके बाद टर्म थ्री में टू मंथ्स क्लासरूम ट्रेनिंग, फिर से आपको क्लासरूम ट्रेनिंग करवाया जाएगा इंटर्नशिप के बाद। उसके बाद आपको टर्म फोर में ऑन जॉब ट्रेनिंग होगा आईसीआईसीआई बैंक में। ये आपका इंटर्नशिप नहीं रहेगा, ये आपका ऑन जॉब ट्रेनिंग रहेगा। मतलब उसके बाद आपको डायरेक्ट जॉब एप्लीकेशन दिया जाएगा, आप लोग ज्वाइनिंग लेटर दिया जाएगा आपको, आप लोग ज्वाइन कर पाएंगे। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन, यहाँ पर से आपको अप्लाई ऑनलाइन करना पड़ेगा। डायरेक्ट यहाँ पर क्लिक here पे क्लिक करेंगे, आपको कुछ गूगल पे जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर डायरेक्ट से क्लिक here पे क्लिक करेंगे तो जहाँ पर अप्लाई करना होगा वहाँ पर पहुँच जाएंगे। यहाँ पर क्लिक here पे क्लिक करेंगे, क्लिक here पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर पूरा वेबसाइट ओपन हो गया है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं क्या है, यहाँ पर जो मैंने बताया वही है। और यहाँ पर प्रोग्राम हाईलाइट करके कुछ लिखा हुआ है। देखिए यहाँ पर one year full time residential program conducted at ICICI Manipal Academy campus. ये टोटल जो ये टर्म है, यहाँ पर एक ईयर का टोटल ये लोग प्रोग्राम आपको करवाने वाला है बेंगलोर में। उसके बाद देखिए दोस्तों program focuses on Balanced approach of providing inputs, compressing of relevant knowledge, developing sales and relationship banking skill and shaping regular behaviour. ये सब आपको अपना स्किल डेवलपमेंट करवाया जाएगा। क्या क्या करवाया जाएगा आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद देखिए दोस्तों, the training impacts knowledge and skill in core banking areas like banking products, processes, systems, regulations and compliance framework involves in the day to day operations. मतलब एक दिन में बैंक में जो प्रोडक्ट सेल होता है, क्या-क्या काम होता है, सब कुछ आपको नॉलेज करवाया जाएगा। उसके बाद मैंने बता ही दिया प्रोग्राम स्ट्रक्चर क्या है। आपको चार मंथ में, पहला चार मंथ में आपको क्लासरूम ट्रेनिंग होगा, उसके बाद इंटर्नशिप होगा, उसके बाद फिर से क्लासरूम ट्रेनिंग होगा, उसके बाद आपका एक छोटा सा ऑन जॉब ट्रेनिंग होगा चार महीने का। उसके बाद देखिए दोस्तों, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैंने ऑलरेडी बता दिया। एक्सपीरियंस में देखिए दोस्तों, यहाँ पर zero to one year experience जो है वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। जीरो टू वन ईयर मतलब अगर आपके पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, जिसके पास एक्सपीरियंस है वो भी अप्लाई कर सकता है। उसके बाद अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आपको अप्लाई हेयर पे क्लिक करना पड़ेगा। अप्लाई हेयर पे आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ऐसे कुछ इंटरफेस आपके पास आ जाएगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों, एप्लीकेशन लॉगिन, अगर आपके पास यूजर नेम और पासवर्ड है, अगर आपने पहले भी आईसीआईसीआई बैंक के किसी पोस्ट के लिए अप्लाई किया है तो आपके पास ये जरूर रहेगा। तो आप लोग यहाँ पर से यूजर नेम और पासवर्ड और ये कैप्चा डाल के आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पर से लॉगिन कर सकते हैं। अगर आप, आप नए हैं तो आपको यहाँ पर साइन अप करना पड़ेगा। साइन अप कर देंगे। साइन अप करने के बाद देखिए यहाँ पर आपको अपना रिज्यूमे डालना पड़ेगा। रिज्यूमे डालने के बाद आपका जो पर्सनल डिटेल्स है यहाँ पर आपको पूरा फुलफिल करना पड़ेगा। यहाँ पर जो भी दिया हुआ है, first name, middle name, last name, mail ID, उसके बाद आपका gender, date of birth, PAN number, ये सब मैंडेटरी है, मोबाइल नंबर, ये सब मैंडेटरी है। उसके बाद आपका कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन देना पड़ेगा। ये सब डालने के बाद आपको प्रोसीड पे क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद ही आप आगे बढ़ पाएंगे। उसके बाद आपको ये कॉरेस्पॉन्डेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस देना पड़ेगा। ये कॉरेस्पॉन्डेंट एड्रेस आप भर लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर सेव एज कॉरेस्पॉन्डेंट एड्रेस दे देना है। उसके बाद ये पूरा भर जाएगा ऑटोमेटिकली। उसके बाद ये सब भरने के बाद आप लोग नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपका जो फॉर्म है वो सबमिशन हो जाएगा। ये फॉर्म भरने के बाद आपको आगे फॉरवर्ड कर दिया जाएगा। यहाँ पर एकेडमिक इन्फॉर्मेशन आपको भरना पड़ेगा, वर्क एक्सपीरियंस आपको भरना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको फाइनल सबमिशन करना पड़ेगा। उसके बाद आपको पूरा फॉर्म दिखाया जाएगा। उसके बाद आप लोग सबमिट कर सकते हैं। तो यही था पूरा एप्लीकेशन प्रोसेस। तो आईसीआईसीआई बैंक का प्रोबेशनरी जो ऑफिसर आप लोग लिया जाएगा, बहुत ही अच्छा है कोर्स होने वाला है आप लोगों के लिए। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो ज़रूर से इस पोस्ट के लिए आप लोग अप्लाई कीजिए, जल्दी से जल्दी अप्लाई कीजिए, ज़्यादा टाइम नहीं है। अठारह से सत्ताईस साल के जो भी कैंडिडेट्स हैं वो लोग अप्लाई कर सकते हैं और ग्रेजुएशन होना चाहिए, पचपन परसेंट मार्क्स का आपका एग्रीगेट होना चाहिए। तो कैसा लगा आज का वीडियो ज़रूर कमेंट करके बताइए। अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं ऐसे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।